सब कुछ तो नॉर्मल ही चल रहा था, अचानक से ये सब हो जाएगा बिल्कुल भी मैंने नहीं सोचा था फ्रेंड्स। हाय मेरे प्यारे व्यूवर्स, तो वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर और मेरे न्यू व्लॉग में। तो पिछले कुछ दिनों इस तरह से सिचुएशन हुई कि मैं आपको बताना चाहती हूँ, तो बहुत ही ज़्यादा समझ भी नहीं पा रही हूँ किस तरह से आपसे शेयर करूँ और कहाँ से स्टार्ट करूँ। तो ये मेरी दिवाली की तैयारी है। जब दिवाली पर मैं घर पर जा रही थी मायके, तो जैसे कि मौसम अचानक चेंज होने की वजह से मैंने अपने यहाँ पर समर सीज़न से हटकर थोड़े से विंटर सीज़न के कपड़े यहाँ पर निकाल लिए थे और मैंने पूरी पैकिंग कर ली थी। जाने की मन मेरा बिल्कुल नहीं हो रहा था, लेकिन छुट्टियों की वजह से किंजा और परी को लेकर मैंने सोचा चलो घर पर हो आती हूँ, क्योंकि मैं छुट्टियों में अक्सर वहाँ पर चली जाती हूँ। तो जैसे दिवाली की छुट्टियाँ स्टार्ट हुई तो फिर तब से ही मन बन गया था जाने का, लेकिन पता नहीं कुछ अंदर अजीब सा हो रहा था, दिल बिल्कुल भी जाने का नहीं कर रहा था। तो यहाँ पर जैसे ही हम स्टेशन पर पहुँचे और गाड़ी हमारी लेट थी, आप देख सकते हैं हम यहाँ पर साढ़े चार बजे आए थे और दिन निकल चुका है। साढ़े चार से हमें स्टेशन पर ही वेट करना पड़ा क्योंकि ट्रेन हमारी धीरे धीरे करके काफ़ी लेट हो चुकी थी। जैसे कि ट्रेन का वेट करने के लिए मैं यहाँ पर बैठ गई और यहाँ पर मैंने व्लॉग थोड़ा शूट करना स्टार्ट किया ताकि मैं आपके साथ में शेयर कर सकूँ, तो कहीं शेयर कर सकूँ। तो यहाँ पर मैं वेट कर रही हूँ ट्रेन का और ऐसे ही पूरा दिन निकल चुका था और ऐसे ही हमें यहाँ पर पौने नौ बज गए थे और उसके बाद हमारी ट्रेन आई और जैसे तैसे हम ट्रेन में बैठे फिर हमारा सफ़र स्टार्ट हुआ। और सोचा था कि आगे जाकर चलो घर पर जाऊंगी, थोड़ा रेस्ट मिलेगा। और यहाँ पर किंजा भी मेरी गोद में सोई हुई है और परी को भी काफ़ी ठंड लग रही थी। और मेरे साथ तो कुछ ऐसा हुआ कि मैंने दो दो स्टॉल लिए और मुझे बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर सर्दी लग रही थी, लेकिन मैंने अपने आप को जो बच्चों को ओढ़ाने के लिए साथ में रखा था वो स्टॉल भी मैंने ही ओढ़ लिया और उस उसमें ही अपने आप को मैंने कवर कर लिया। और जैसे जैसे दिन निकला तो थोड़ा सा मौसम चेंज होता चला गया है। तो यहाँ पर हम बैठे हैं ट्रेन में और मैं जा रही हूँ मायके। तो यहाँ पर परी भी और हम भी सब हम जा रहे हैं घर पर। तो थोड़ा सा व्लॉग मैंने यहाँ पर शूट किया। चलिए मैं घर पर जाती हूँ और थोड़ा सा देखती हूँ कि चले घर पर रेस्ट करके और थकान सी थोड़ी उतर जाएगी और थोड़ा सा फ्रेश हो जाऊँगी। घर पर रहकर आती हूँ, काफ़ी टाइम हो गया है। तो यहाँ पर जैसे कि ट्रेन लोड लेट होने की वजह से हमें लग रही थी भूख, तो यहाँ पर मैंने लिए थे कुलचे और छोले और पनीर ने यहाँ पर लिया था अपने लिए टोस्ट। और ट्रेन का खाना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ना ही मैं खाती हूँ, कभी-कभी मजबूरी में बस खाना पड़ जाता है। और यहाँ पर हम आ चुके हैं स्टेशन पर, तो मुजफ्फरनगर में आ चुकी हूँ। ये मुजफ्फरनगर का स्टेशन है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर उतरने के बाद हमें काफ़ी रिलैक्स फील हुआ क्योंकि इस बार हमारा सफ़र बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग रहा। जैसे कि मॉर्निंग में चार तीन घंटे लेट होने की वजह से ट्रेन, तो हमारा सफ़र काफ़ी लॉन्ग हुआ है। दिन के बजे हैं यहाँ पर ढाई, तो हम उतर के थोड़ा सा हमने यहाँ पर पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट किया और उसके बाद फिर हम यहाँ से घर पहुँचे।
अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट और शेयर भी करें और मुझे बताएं मेरे व्लॉग्स आपको कैसे लगते हैं। तो ऐसे ही मैंने यहाँ पर जब मैं उतरी तो थोड़ा सा वीडियो शूट किया, क्योंकि बचपन की यादें यहाँ से जुड़ी हुई हैं। अपने शहर में आकर थोड़ा अलग ही फील होता है। और मैं बहुत थकी हुई थी, जाकर हमने खाना वगैरह खाया और उसके बाद थोड़ा रेस्ट किया। और रात में जब मैं सो गई, ये सुबह की, सुबह का मेरा व्लॉग है जो मैंने सुबह में मॉर्निंग में शूट किया था। मॉर्निंग में जो शूट किया था ये वही वीडियोस हैं, मेरे व्लॉग्स हैं। और रात में तो मैं इतनी ज़्यादा थकान हो रही थी कि सो गई थी, कुछ भी मैंने नहीं किया था। और ये हमारा लंच करते हुए लंच टाइम का मैंने थोड़ा सा व्लॉग शूट किया। और ऐसे ही मैंने सोचा भी नहीं था कि परी के पापा की जाने की आज की तैयारी चल रही थी, क्योंकि मुझे छोड़कर जैसे कि मैं यहाँ आई थी संडे में और वनडे में उन्होंने वापस जाना था। तो यहाँ पर उनकी पूरी तैयारी थी जाने की कि हमने लंच करने के बाद उन्होंने यहाँ से निकलना था इवनिंग वाली गाड़ी से। और हम सब यहाँ पर खाना खा रहे थे, जैसे कि मेरी छोटी सिस्टर भी आ चुकी थी और उनके बच्चे भी यहाँ पर थे और हम सब बैठे हुए थे और हमने अच्छे से खाना खाया, खाने को अच्छे से एंजॉय किया, बड़ा ही मज़ा आ रहा था। ये देखिए छोटी सिस्टर यहाँ पर बैठी हुई हैं नसरीन, और यहाँ आशिम में बैठे हैं और ये हम सब बच्चे भाभियाँ वगैरह सब यहाँ पर मौजूद हैं। और पता नहीं था कि थोड़ी देर बाद ऐसा क्या होने वाला है और क्या हो जाएगा, बिल्कुल भी सोचा नहीं था, क्योंकि जाने से पहले ऐसा हुआ था। एक्चुअली मेरी जो सिस्टर इन लॉज हैं उनकी तबीयत ख़राब थी, डेढ़ से दो महीना हो गया उनको टाइफाइड हुआ था। तो टाइफाइड थोड़ा सा उनका चेस्ट इन्फेक्शन उससे ज़्यादा बढ़ गया था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगी थी। और हमने उन्हें जाने से एक दिन पहले ही एडमिट कराया था। और हॉस्पिटल में उनको एडमिट कराने के बाद रिपोर्ट्स वगैरह में बस इन्फेक्शन ही आया था, कुछ भी ज़्यादा नहीं था कि चलो ठीक हो जाएंगे। और उन्हें काफ़ी रिलीफ भी मिल गया था, बिल्कुल ही ठीक थे जब हम यहाँ से गए। और हमें इस चीज़ का बिल्कुल भी पता नहीं था। हमने सोचा चलिए वो और अच्छे से ठीक हो जाएंगे। जब हमें ये पता चल गया कि वो ठीक हो चुके होने लगे हैं, एडमिट कराने से उन्हें काफ़ी रिलीफ मिला है, इसलिए हम कि चलो छुट्टी में हम थोड़ा सा घूम घर पर जाकर आते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम से मेरा मन था घर पर जाने का, तो इसीलिए हम यहाँ पर आ गए थे। और जब हम खाना खाने के लिए यहाँ पर बैठे तो हमने अच्छे से खाना खाया, एंजॉय किया और परी के पापा की तैयारी पूरी कंप्लीट जाने की हो चुकी थी। और जैसे ही हम खाना खाकर यहाँ से उठे और मैं बैठी हुई थी कि हमने तो यहाँ पर रुकना था, परी ने, मैंने, किंजा ने और परी के पापा ने चले जाना था। तो वहाँ से फ़ोन आया कि उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है और तबीयत ज़्यादा ख़राब होने की वजह से उन्हें आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया है। तो इसी चीज़ को लेकर हम थोड़ा टेंशन में आ गए थे कि ऐसा क्या हो गया कि बहुत जल्दी उनको इस तरह से आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया। और मैं अब आपको नेक्स्ट व्लॉग में बताऊंगी। फिर उसी टाइम हम वहाँ से निकल पड़े थे, जैसे कि मैंने रुकना था, मैं रुकी नहीं थी। और ये थोड़ा सा वीडियो रात का टाइम का।